नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। दोस्तों, क्या आपको पता है कि सिर्फ पान खा करके आप जीवन भर स्वस्थ रह सकते हैं? जी हाँ, ayurveda की बुक के अकॉर्डिंग आप जब भी पान का सेवन करें तो कैसे करें, बस ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आप देखिए कौन-कौन बीमारी से बचेंगे और कैसे आप पूरे जीवन स्वस्थ रह सकते हैं, ये समझ लीजिए इस वीडियो में। पान जब भी खाओ तो कत्था मत लगाओ, बिना कत्थे का पान खाओ, थूकने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो भी खाओगे वो चूना है, कैल्शियम है तो वो अंदर जाएगा, कत्था है तो थूकना पड़ेगा। कत्थे के बिना ही पान का सेवन करो, जो मुंह में लार के साथ पान अंदर जाए, क्योंकि पान और चूना दोनों ही मेडिसिन है। जी हाँ, एक वात का नाश करता है तो एक पित्त का नाश करता है और कफ का भी नाश करता है। पान तो पित्त और कफ दोनों का नाश करता है और चूना जो है वो वात का नाश कर देता है। तो इस प्रकार से आपकी बॉडी में वात, पित्त, कफ ये तीनों बैलेंस हो गए, यानी कि आप पूरे जीवन स्वस्थ रह सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पान का सेवन करके। जी हाँ, क्योंकि ये तीनों को बैलेंस करने का गुण रखता है। जी हाँ, यानी कि ये बहुत कमाल की औषधि है, इसका सेवन करना चाहिए, लेकिन ध्यान रखिएगा इसमें कभी भी कत्था मत मिलाइएगा। जिंदगी भर निरोगी रहिए पान खा करके। पान के साथ और क्या लेना चाहिए? एक तो जो पान खा रहे हैं वो ऐसा पान होना चाहिए जिसका स्वाद कसैला होना चाहिए। कसैला पान मतलब कि देसी पान होना चाहिए, सीधी सी बात है। ध्यान रखिए, विलायती पान मत खाइए। जी हाँ, जब भी खाइए तो देसी पान का सेवन कीजिए। पान जितना कसैला होगा पान उतना अच्छा होगा। जो प्रकृति की पैदा की गई वस्तु का रंग जितना ज्यादा गहरा होगा वो उतनी ही ज्यादा बड़ी औषधि होती है। जैसे कि देशी पान ज्यादा गहरा हरे रंग का होता है और विलायती पान हल्के हरे रंग का होता है। तो वाग्भट जी कहते हैं हल्के रंग की चीजों का सेवन मत कीजिए, गहरे रंग की चीजों का सेवन कीजिए। तो गहरे रंग का पान खाइए, गहरे रंग की चीजें जो भी हैं भरपेट खाइए, जैसे कि बैंगन, जामुन, टमाटर, ये सभी एंटी कैंसर वाली, एंटी डायबिटिक, एंटी अस्थमेटिक होती हैं। जी हाँ, इनकी क्वालिटीज आज की विज्ञान ने भी प्रूफ किया हुआ है। आज का विज्ञान ये कहता है कि जो भी रंग है किसी भी वस्तु में वो भगवान का दिया हुआ कोई ना कोई ऐसा रस और एंजाइम है जो आपको गंभीर बीमारियों से बचाता है। तो गहरे रंग के पान का सेवन कीजिए, उसमें कसैला स्वाद होगा, वो आपके लिए फायदेमंद होगा। उसमें मिलाना हो तो क्या मिलाइए? सबसे पहले तो चूना मिलाइए। तो सवाल ये आएगा कि चूना कितना मिलाएं? जी हाँ, तो एक पान में ध्यान रखिए, जब भी खाइए तो एक चना जो होता है ना, चना, उसका चौथा भाग, यानी कि चने को बीच से तोड़िए, फिर एक बार और तोड़िए, चौथा जो हिस्सा बचेगा उतना, यानी कि एक राई, यानी कि राई मतलब कि तोरी भी बोलते हैं, सरसों जिसे बोलते हैं, उसके बराबर चूना बस मिलाना चाहिए। यानी कि एक चावल के दाने के बराबर भी आप मान सकते हैं। चावल या गेहूं का जो दाना होता है उतना ही चूना हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है, एक ग्राम। इसके बाद इसके साथ और क्या लें चूने के साथ, तो सौंफ लीजिए। जी हाँ, इसके अलावा थोड़ी सी अजवाइन मिलाइए। सौंफ आपके पाचन तंत्र को बेहतर कर देगा, जो पूरे शरीर के लिए अच्छा होगा। अजवाइन थोड़ी सी लीजिएगा, ध्यान दीजिए कितनी लेना है, एक से दो दाने, दो चार चार दाने तक डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा मत डालिएगा। इसके अलावा लौंग डालिए, जी हाँ, इसके अलावा बड़ी इलायची डालिए, गुलाब के फूल का रस डालिए, यानी कि गुलकंद डालिए। ये चीज़ें उन्होंने बोली हैं, यानी कि वाग्भट जी ने बोली हैं पान के साथ खाने के लिए। उन्होंने जो बात बोली नहीं है उस बात का ध्यान रखिए, सुपारी नहीं कहा उन्होंने। आप पढ़िएगा कभी भी ayurveda की बुक, आपको कहीं नहीं मिलेगा कि उसमें आपको सुपारी के बारे में जिक्र हो, कत्थे के बारे में जिक्र हो। तो यानी कि सुपारी और कत्था छोड़ करके ही पान का सेवन कीजिए अगर आपको पूर्णतः लाभ लेना है तो। अब एक बीमारी है आ, माउथ कैंसर की। जी हाँ, मुख का कैंसर आप सभी जानते हैं, खास करके उनको होता है जो गुटखा वगैरह का ज़्यादा सेवन करते हैं। लेकिन पान में इतने गुण हैं कि ये उस कैंसर को ख़त्म कर सकता है। कैसे ख़त्म करेगा और होने ही नहीं देगा पहले से सेवन करेंगे तो। लेकिन ध्यान रखिएगा, कत्था मिला करके सेवन करेंगे तो आपके लिए वो कैंसर देने वाला हो सकता है, लेकिन कत्था हटा देंगे, सिर्फ चूने के साथ उसका सेवन करेंगे तो ये कैंसर का नाश करने वाला बन जाता है, कैंसर को होने नहीं देता है, एंटी कैंसर के रूप में कार्य करता है बॉडी में, और खास करके माउथ में मुख का जो दुर्गंध है उसको भी दूर कर देता है। तो ये बहुत ज़रूरी है समझना कि पान हमारे शरीर के लिए है तो बहुत फ़ायदेमंद, बस इसको गलत तरीके से मत इस्तेमाल कीजिए, सही तरीके से इस्तेमाल कीजिए। हमारी स्वास्थ्य की दृष्टि से कमाल की औषधि है, इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं आप सभी। तो ये आज की वीडियो रही, ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। ऐसी नई वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो आपको कैसा लगा अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। वीडियो कैसी लगी ये आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल होती है। प्लीज़ जरूर लिखिए कमेंट्स के माध्यम से कि आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के बारे में। साथ ही साथ आपके मन में कोई स्वास्थ्य को लेकर के सवाल है तो वो भी लिख भेजिए, हम आने वाले दिनों में उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो बना देंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।